Hello friends, welcome to study news. आज हम प्राचीन भारत के इतिहास में chalukya vansh ke bare me जानेंगे। सो let us start. गुप्त काल के पतन के बाद भारतीय प्रायद्वीप में राजनीतिक गतिविधियों के केंद्र में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन हुआ। लगभग 550 से 750 ईस्वी के काल में गतिविधियों का केंद्र दक्षिण था और इन दो शताब्दियों में दक्षिण दो मुख्य राजवंशों के पारस्परिक संघर्ष का क्षेत्र बना रहा। ये दो वंश थे badami vatapi का chalukya vansh और कांची का पल्लव वंश। chalukya vansh का शासनकाल 543 से 753 के आसपास का माना जाता है। chalukya vansh के पहले राजा Jaisingh थे, फिर उसके बाद Ranrag पुलकेशी प्रथम, kirtivarman प्रथम, रण विक्रांत मंगलेश, पुलकेशी द्वितीय, vikramadyitya प्रथम, viniyaduitya, विजयादित्य, vikramadyitya द्वितीय, kirtivarman द्वितीय ये मुख्य थे। chalukya साम्राज्य के पहले शासक Jaisingh थे। Kaira ताम्रपत्र अभिलेख से ये साक्ष्य प्रमाणित हुआ है कि Jaisingh chalukya राजवंश के प्रथम ऐतिहासिक शासक थे। दूसरे राजा Ranrag सिंह थे, जो vatapi के chalukya नरेश Jaisingh के पुत्र और उत्तराधिकारी थे। Ranrag संभवतः 520 ईस्वी में vatapi के राज सिंहासन पर बैठे थे। ये गदा युद्ध में कुशल होने के कारण इन्होंने Ranrag सिंह की उपाधि धारण की थी। अगले हैं पुलकेशी प्रथम। इनका शासनकाल 550 से 566 के मध्य माना जाता है। ये chalukya नरेश Ranrag के पुत्र थे। पुलकेशी प्रथम को pulkeshin प्रथम के नाम से भी जाना जाता था। ये chalukya vansh के सबसे प्रतापी राजा थे। ये दक्षिण में vatapi में chalukya vansh के प्रवर्तक थे। दक्षिणापथ में chalukya साम्राज्य के राज की स्थापना छठी सदी के मध्य भाग में हुई, जबकि गुप्त साम्राज्य का क्षय प्रारंभ हो चुका था। इन्होंने badami को स्वतंत्र कर अपनी राजधानी बनाई थी। महाराज मंगलेश के महाकूट अभिलेख से ये प्रमाणित होता है कि उसने हिरण्यगर्भ, अश्वमेघ, अग्निष्टोम, अग्निचयन, वाजपेय, बहुस्वर्ण, पुंडरीक यज्ञ करवाए थे।
इन्होंने रणविक्रम, सत्याश्रय, धर्म महाराज, prithvivallabh राज तथा राज सिंह आदि की उपाधि धारण की थी। इन्होंने vatapi के सीमावर्ती प्रदेशों को जीतकर अपनी शक्तियों का विस्तार किया था और उसी उपलक्ष्य में अश्वमेघ यज्ञ भी किया था। इस यज्ञ के अनुष्ठान से सूचित होता है कि वे अच्छे और प्रबल दिग्गज राजा थे। अगले हैं kirtivarman प्रथम। ये पुलकेशी प्रथम के पुत्र थे। ये लगभग पाँच सौ छाछठ ईस्वी में सिंहासन पर बैठे थे। इन्हें कई दृष्टियों से राजनीतिक शक्ति का संस्थापक कहा जा सकता है। यह माना जाता है कि kirtivarman की विजयी सेना ने उत्तर में बिहार और बंगाल तक तथा दक्षिण में चोल और पांड्य क्षेत्रों तक अपना विस्तार किया था। kirtivarman अपने पिता के समान प्रतापी और विजेता था। अभिलेखों में इन्हें मगध, अंग, बंग, कलिंग, मुद्रक, गंग, मशक, पांड्य, चोल, द्रमिक, मौर्य आदि राज्यों का विजेता कहा गया है। महाकूट स्तंभ लेख से ये प्रमाणित होता है कि इन्होंने बहुसुवर्ण एवं अग्निष्टोम यज्ञ को संपन्न करवाया था। इन्होंने पुरुरण पराक्रम, prithvivallabh और सत्याश्रय की उपाधि धारण की थी। पाँच सौ अट्ठानवे ईस्वी के लगभग kirtivarman प्रथम की मृत्यु हो गई। उसके बाद उनका भाई मंगलेश अगला चालुक्य शासक बना, क्योंकि kirtivarman के पुत्र अभी छोटे थे। रणविक्रांत मंगलेश का शासनकाल लगभग पाँच सौ सत्तानवे से छह सौ आठ ईस्वी के मध्य माना जाता है। मंगलेश ने गद्दी पर बैठने के बाद कलचुरियों को पराजित किया और kirtivarman प्रथम के बाद उसके पुत्र पुलकेशी द्वितीय को राजा बनना चाहिए था, लेकिन उसके चाचा मंगलेश ने बल प्रयोग करके vatapi की गद्दी पर अधिकार कर लिया और कुछ समय तक अपने भाई द्वारा स्थापित राज्य पर शासन किया। ऐहोल अभिलेख से ये साक्ष्य मिलते हैं कि मंगलेश ने अपने पुत्र को अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहता था, लेकिन पुलकेशी द्वितीय ने युद्ध करके मंगलेश को मार दिया और सिंहासन पर बैठ गया। अगला है पुलकेशी द्वितीय। ये kirtivarman प्रथम के पुत्र हैं और chalukya vansh के सबसे शक्तिशाली शासक। इनका शासनकाल 609 से 642 ईस्वी तक माना जाता है।
ये महाराजा धीराज harshvardhan के समकालिक थे। इन्होंने 620 ईस्वी में दक्षिण पर हर्ष के आक्रमण को विफल किया और उन्हें हराया भी था। सिंहासन पर बैठने के बाद पुलकेशी द्वितीय ने मैसूर के गंग राजा, उत्तर कोंकण के मौर्य राजा और मलाबार के अनुप राजा को परास्त किया। इन्होंने गोदावरी नदी के बीच स्थित वेगी राजा को हराया और फिर पल्लव वंश के राजा को भी बुरी तरह परास्त किया। कावेरी नदी को पार कर इस प्रतापी चालुक्य राजा ने चोल, पांड्य और केरल राज्यों को अपनी अधीनता स्वीकृत करने के लिए विवश किया। इन विजयों के कारण पुलकेशी द्वितीय विंध्याचल के दक्षिण के संपूर्ण दक्षिणी भारत का अधिपति बन गया। कन्नौज का सम्राट harshvardhan पुलकेशी द्वितीय का समकालिक था। वह भी उत्तरी भारत में अपने साम्राज्य की स्थापना में तत्पर था। नर्मदा नदी के उत्तर के सब प्रदेश उसकी अधीनता को स्वीकृत करते थे। इस समय भारत में दो ही प्रधान राज्य शक्तियाँ थीं, उत्तर में harshvardhan और दक्षिण में पुलकेशी द्वितीय। यह स्वाभाविक था कि उन दोनों में संघर्ष होता। नर्मदा नदी के तट पर दक्षिणी और उत्तर शक्तियों में घोर युद्ध हुआ, जिसमें पुलकेशी द्वितीय harshvardhan को परास्त करने में सफल हुआ। इन्होंने ईरान के शाह खुसरो द्वितीय के पास अपने राजदूत भेजे थे। ये दूत छह सौ बावन ईस्वी में ईरान गए थे। बदले में खुसरो द्वितीय ने भी अपने दूत पुलकेशी की सेवा में भेजे। अजंता की गुफाओं में इसके साक्ष्य भी मिलते हैं। 641 ईस्वी में चीनी यात्री ह्वेन सांग इनके शासनकाल में आया था। विष्णुवर्धन ये vatapi के चालुक्य नरेश पुलकेशी द्वितीय का छोटा भाई है। जब पुलकेशी द्वितीय ने Dakshinapath में अपने विशाल साम्राज्य की स्थापना की, उसने अपने छोटे भाई को वेगी का शासन करने के लिए नियुक्त कर दिया था। इन्होंने prithvivallabh, युवराज, विश्वविदित और कुब्ज विष्णुवर्धन की उपाधियां धारण की थी। विक्रमादित्य प्रथम ये पुलकेशी द्वितीय का पुत्र था और अपने पिता की मृत्यु के बाद chalukya vansh का अगला उत्तराधिकारी बना। इनका शासनकाल 655 से 680 के मध्य माना जाता है। विक्रमादित्य प्रथम के गद्दी पर बैठने से पहले कुछ अन्य दक्षिणी प्रांतों की कमान पल्लवों के हाथों में चली गई थी, जिससे विक्रमादित्य प्रथम ने पल्लवों की अधीनता से मुक्त किया और तेरह वर्षों तक निरंतर युद्ध करने के बाद पल्लव राज की शक्तियों को बुरी तरह कुचलकर सौ चौवन ईस्वी में कांची को भी विजय कर लिया। अगले चालुक्य राजा विनयादित्य हैं। ये विक्रमादित्य प्रथम के पुत्र हैं।
इनका शासनकाल 680 से छह सौ छियानवे के मध्य माना जाता है। अभिलेखों में इनका उल्लेख त्रिराज्य पल्लवपति के रूप में किया गया है। जेजुरी ताम्रपत्र के अनुसार विनयादित्य ने अपने शासन में ग्यारहवें और चौदहवें वर्ष में पल्लवों, कलभों, मालवों एवं चौलवों पर विजय प्राप्त की थी। अगले राजा विजयादित्य हैं। ये विनयादित्य के पुत्र हैं। इनका शासनकाल छह सौ छियानवे से सात सौ चौंतीस तक माना जाता है। इनके शासनकाल के 40 अभिलेख प्राप्त हुए हैं। इनका शासनकाल ब्राह्मण धर्म के पुनरुत्थान और स्थापत्य कला और ललित कलाओं के विकास का काल माना जाता है। अगले चालुक्य राजा विक्रमादित्य द्वितीय हैं। ये विजयादित्य के पुत्र हैं। इनका शासनकाल 733 से सात सौ सैंतालीस ईस्वी तक माना जाता है। इन्होंने भी अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। इन्होंने कांची को भी विजय किया था और कांची को बिना नुकसान पहुंचाए वहां के राजसिंहेश्वर मंदिर को अधिक सुंदर बनाने के लिए रत्न भेंट किए थे। इन्होंने इस मंदिर की दीवार पर कई अभिलेख उत्कीर्ण करवाए, साथ ही पल्लवों के vatapi कोड की तरह कांचीन कोड की उपाधि धारण की थी। इनके शासनकाल में ही दक्कन पर अरबों ने आक्रमण किया था। अगले राजा कीर्तिवर्मा द्वितीय हैं। ये विक्रमादित्य द्वितीय के पुत्र हैं। अपने पिता के मृत्यु के बाद यह विशाल चालुक्य साम्राज्य के स्वामी बने। इनका शासनकाल 745 से सात सौ तिरपन तक माना जाता है। इन्होंने अपने युवराज काल में ही पल्लव नरेश नंदी वर्मन को परास्त कर बहुमूल्य रत्न, हाथी और सोने प्राप्त किए थे। कीर्तिवर्मन द्वितीय संभवतः badami के चालुक्य शासकों की श्रृंखला में अंतिम शासक थे। इन्होंने सार्वभौम लक्ष्मी, पृथ्वी का प्रिय, राजाओं का राज और महाराज की उपाधियां धारण की थी। चालुक्यों के सामंतों ने जो दंती दुर्ग है उसने कीर्तिवर्मन द्वितीय को परास्त कर लगभग सात सौ तिरपन ईस्वी में स्वयं को स्वतंत्र शासक के रूप में स्थापित किया। इस प्रकार कीर्तिवर्मन के साथ ही चालुक्यों की मुख्य शाखा का अंत हो गया। तो ये थी पूरी जानकारी चालुक्य वंश के मुख्य राजाओं के बारे में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.